प्रवर्तन निदेशालय द्वारा बुधवार को एम्प्रेस मॉल को कब्जे में लेने के बाद मॉल के सभी शोरूम्स को एम्प्रेस मॉल के मैनेजमेंट से किसी भी प्रकार का आर्थिक व्यवहार नहीं करने के आदेश जारी किए जा रहे हैं। कोलकाता से आई अधिकारियों की टीम गुरुवार को भी गांधी सागर तालाब स्थित एम्प्रेस मॉल में डटी रही। ईडी की ओर से मॉल के सभी शोरूम्स को दिए जा रहे नोटिस में कहा जा रहा है कि दुकानों का किराया, बिजली बिल आदि खर्च ईडी के खाते में जमा किया जाएगा।
एम्प्रेस मॉल के मैनेजमेंट कार्यालय में किसी को भी प्रवेश की अनुमति नहीं है। मॉल के प्रवेश द्वार पर ईडी के 8 से 10 अधिकारी कर्मचारी तैनात है। कार्रवाई को लेकर सभी चुप्पी साधे हुए हैं। इस मामले में एनसीएलटी ने ईडी को नोटिस जारी कर 6 दिसंबर तक जवाब मांगा था। तब तक इस मामले में स्थगनादेश जारी किया गया था। इस मामले में एम्प्रेस मॉल प्रबंधन ने बताया कि ईडी को 8 दिन पहले ही रिजोल्यूशन की प्रति दे दी गई थी। बता दें कि बुधवार को प्रवर्तन निदेशालय ने एम्प्रेस मॉल को अपने कब्जे में ले लिया। यह कार्रवाई 725 करोड़ रुपए का कर्ज नहीं चुकाने के मामले में की जा रही है। यह प्रॉपर्टी लगभग 500 करोड़ रुपए कीमत की है। प्रवर्तन निदेशालय द्वारा शहर के एम्प्रेस मॉल को अटैच किए जाने के बाद मॉल प्रबंधन के S L and industries limited ने भी अपना पक्ष रखा है। कंपनी का दावा है कि मॉल और ईडी के बीच का विवाद राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण की दिल्ली स्थित मुख्य खंडपीठ में विचाराधीन है। इस मामले में 25 अक्टूबर को एनसीएलटी के आदेश के बावजूद ईडी ने 10 नवंबर को मॉल को अपने कब्जे में ले लिया। ऐसा करके उन्होंने न्यायाधिकरण के आदेश का उल्लंघन किया है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.